नमस्कार दोस्तों, आप लोग सभी का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर नए हैं जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आज वीडियो में बात करने वाले हैं iOS 16.4 के कुछ ऐसे फीचर्स जो कि आने वाले हैं, हम लोग को भविष्य में देखने वाले हैं और ये आपके फ़ोन को बेहतर बनाने वाले हैं। तो दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप iOS 16.4 पर अपना हाथ पाने के लिए उत्सुक हैं तो झल्लाहट नहीं करें, इंतजार लगभग खत्म ही हो गया है, क्योंकि दोस्तों इसी हफ्ते एप्पल ने iOS 16.4 के लिए रिलीज वर्जन लॉन्च किया है, जो चार बीटा संस्करणों से भी गुजरा है और चौथा बीटा 16 मार्च को सामने आया, जो तीसरे बीटा के केवल एक सप्ताह बाद था। दोस्तों जबकि ये आपके आईफोन के लिए विशाल गेम चेंजिंग नई सुविधा नहीं ला रहा है, कुछ अच्छे बदलाव हैं जिन्हें देखकर हमें प्रसन्नता हो रही है, जिनमें से कुछ पुरानी सुविधाएं हैं, जबकि अन्य इस आईफोन की जो क्वालिटीज है उसमें सुधार होने वाला है और जाहिर सी बात है कुछ नए इमोजीज आने वाले हैं और आपके आईफोन में जल्द ही आने वाले हैं। सबसे बड़ी iOS 16.4 की सुविधाओं पर एक नज़र डाल लेते हैं कि क्या-क्या जो सुविधा हम लोग को है वो देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों अगर पहले चेंज की बात करते हैं तो एप्पल बुक्स पेज कर्ल इफेक्ट को वापस ला सकता है। दोस्तों अगर आप ऐसे पुराने शौकीन एप्पल पुस्तकें पढ़ने वाले हैं तो आप पुराने पृष्ठ कर्ल प्रभाव को याद कर सकते हैं, जो कि उसमें एकदम ओरिजिनल इफेक्ट देता था, जैसे कि हम लोग कोई पुस्तक पढ़ते थे, इसे पिछले iOS update में हटा दिया गया था। रूप से जब आप पृष्ठ को ई पुस्तक में बदलेंगे तो ऐप एक वास्तविक पुस्तक की नकल करेगा, इसलिए आप पृष्ठ को स्क्रीन के एक से दूसरी तरफ की ओर स्लाइड करते हुए देखेंगे तो चूंकि इसे हटा दिया गया था, पृष्ठ बस गायब हो जाएगा और अगले पृष्ठ में बदल दिया जाएगा। दोस्तों अगर एप्पल बुक्स की बात करें तो इसमें कुछ और परिवर्तन देखने को मिले हैं, जिसमें आप पृष्ठ कर्ल प्रभाव संस्करण, थीम और बहुत कुछ चुन सकते हैं। इसमें थीम के लिए कुछ नई चीजें ऐड की गई हैं। दोस्तों अगर अगली चेंजेस की बात करते हैं तो हमारे लिए 30 से 31 नए इमोजीज देखने को मिल जाएंगे। iOS 16.4 की प्रमुख विशेषताओं में से एक 31 नए इमोजीज का लाना है वापस, और इसमें से कुछ में गुलाबी और हल्का नीला, दिल, चूहा, मूस, हंस जैसे नए जानवर, एक फली में मटर, माराकास, एक हाथ से बात करे, इशारा और एक हिलता हुआ चेहरा भी शामिल है। सभी एक इमोजीज यहाँ यूनिकोड 15.0 की बदौलत है, जिसे सितंबर 2022 में पेश किया गया था। दोस्तों अगर नेक्स्ट चेंजेस की बात करते हैं तो वो है फोकस मोड के लिए ऑलवेज ऑन डिस्प्ले विकल्प। ये दोस्तों उनके लिए है जिनके पास 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स है, उनके पास एप्पल का एकदम नया ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है। यदि आप फोकस मोड का उपयोग करते हैं तो iOS 16.4 हमेशा ऑन डिस्प्ले सेटिंग के लिए एक नया विकल्प मोड फिल्टर जोड़ता है। दोस्तों within this you should be able to enable और disable the always on display as you see fit when focus is enabled. अगले बदलाव की बात करें तो वो सफारी में आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ वेबसाइटों में जो पुश इन्फॉर्मेशन है वो देखने को मिल जाएगा। यदि कोई विशेष वेबसाइट है जिसे आप नियमित रूप से फॉलो करते हैं और आप डिजिटली ट्रेंड्स जैसी कोई चीज़ छोड़ना नहीं चाहते हैं तो वेबसाइट के लिए एक पुश नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, वो ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यानी कि आपका जो नोटिफिकेशन है सारी तमाम इंपॉर्टेंट चीज़ें वो आपके लिए वो नोटिफिकेशन वेबसाइट की तरफ से भेज दिया जाएगा। निश्चित रूप से आप वेब पुश नोटिफिकेशन से प्रभावित नहीं होना चाहते हैं, इसके लिए एक सुविधा केवल उन वेबसाइटों के साथ काम करेगी जिन्हें आपने सफारी के साथ होम स्क्रीन पर सेव करके रखा है। नेक्स्ट चेंजेस की बात करते हैं तो नया एप्पल वॉलेट विजिट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। कुछ iOS 16 में एप्पल ने वॉलेट ऐप में कुछ नई सुविधाएं जोड़ी हैं। इसमें शॉपिफाई ऐप्स के साथ कुछ ऑनलाइन ऑर्डर ट्रैक करना शामिल है। iOS 16.4 के साथ एप्पल कुछ ऐसे नए विजिट जोड़े हैं जो आपकी ट्रैकिंग जानकारी को शो करेंगे जब तक कि आप अपने जो शॉपिफाई है उसको आप अलाउ नहीं किए थे। दोस्तों इस अपडेट में एक आपको नए ऐप इंट्रोड्यूस करवाने वाला है ऐप, उसका नाम है मैस्टोडॉन। एक तरह से सोशल ऐप है। तो देखिए कि क्या हो सकता है, ये ट्विटर्स को पछाड़ पाता है या नहीं, उसके लिए ये कंपटीटर साबित हो पाता है कि नहीं। तो इसके अलावा कुछ और बदलाव है, जैसे कि होम किट के साथ कुछ बेहतर होम ऐप। मूल रूप से iOS 16.2 एक नया होम ऐप आर्किटेक्चर लेकर आया था, लेकिन इसकी वजह से इसको हटा दिया गया था, लेकिन यह iOS 16.4 में वापस आ रहा है। बिल्कुल दोस्तों मैं बता दूं कि ये जो नया आर्किटेक्चर किसी भी स्मार्ट होम एक्सेसरीज और आपके एप्पल उपकरणों के बीच संचार को बेहतर बनाने के लिए डिजाइन किया गया था। अब अगले बदलाव की बात करें तो सेटिंग्स ऐप से आसान बीटा ऑप्ट्स इन। दोस्तों ये क्या है, तो कुछ लोगों को यह याद करने में परेशानी हो सकती है कि वे एप्पल के सार्वजनिक बीटा जो प्रोग्राम है उसमें रजिस्टर्ड हैं या शायद वे डेवलपर बीटा प्रोग्राम में हैं। तो इसके लिए क्या है कि iOS 16.4 के साथ एप्पल ने यह चेक करना आसान बना दिया है कि आपकी जो वर्तमान एप्पल आईडी है वो डेवलपर बीटा या सार्वजनिक बीटा या दोनों में रिलेट करता है या नहीं, या किस पर है। तो ये जांच करना बहुत ही आसान अब कर दिया है, ये आपको पता चलते रहेगा। जिनके पास बीटा परीक्षण के लिए एक अलग एप्पल आईडी हो सकती है, जैसे कि काम के लिए, और नई बीटा प्राप्त करने के लिए सीधे डिवाइस पर उस खाते में स्विच कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हुए अब ये देखते हैं कि एप्पल केयर से संबंधित क्या है। एप्पल आपके पास बहुत सारे एप्पल डिवाइसेज हैं, आपके परिवार में हैं, तो यह याद रखना कठिन हो सकता है कि आपके पास एप्पल केयर कवरेज किस लिए है। यह भी सच है कि आप अपने जो फैमिलियर शेयरिंग का उपयोग करते हैं और आपके परिवार समूह में अन्य लोग हैं। iOS 16.4 के साथ इसे भी रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया है, अब इससे आसान होगा। iOS 16.4 रिलीज होने वाली है। आप सभी एप्पल केयर के तहत कौन क्या कवर लिया गया है यह चेक करने के लिए सेटिंग में जा सकेंगे। एप्पल केयर के अंतर्गत आने वाले किसी भी डिवाइस में बहुत ही आसान तरीके से आप पहचान लीजिएगा और इसके लिए एक बगल में आइकन्स दिया रहेगा। दोस्तों अगली चेंज की बात करें तो वो बहुत ही शानदार है, फ़ोन कॉल के लिए वॉइस आइसोलेशन। दोस्तों अब ये क्या है, तो वॉइस आइसोलेशन एक ऐसी सुविधा है जो वीडियो कॉल और फेस टाइम जैसे अन्य सेवाओं के लिए उपलब्ध है, लेकिन iOS 16.4 सेलुलर कॉल्स के लिए भी वॉइस आइसोलेशन ला रहा है, जो एक ऐसी सुविधा है जो काफ़ी समय से गायब है। दोस्तों वास्तव में कुछ लोग फेस टाइम ऑडियो का उपयोग तब भी करते हैं जब यह केवल आवाज़ में कुछ डिफ्रेंशिएट का उपयोग करना चाहते हैं, अलग देखना चाहते हैं, विकल्प होता है। अब जबकि नियमित फ़ोन कॉल्स की बात आने लगी है तो यह आपको उपयोग करने के लिए आवश्यकता नहीं होगी, आप इससे रिलीज हो पाइएगा। तो ये जो झंझट था दोस्तों, जो अगर आप उपयोग करते हैं तो आपको पता होगी ये बात, उससे आपको निजात मिलने वाली है। दोस्तों अगर नेक्स्ट परिवर्तन की बात करें तो इंटरटेनमेंट में है, वो एप्पल म्यूजिक में है, तो इसमें कुछ सुधार कर दिया गया है दोस्तों। तो एप्पल म्यूजिक के श्रोता एप्पल म्यूजिक ऐप में नए भले ही छोटे संशोधनों का आनंद लेंगे, लेकिन सबसे पहले अपनी प्रोफाइल तक पहुंचने का एक आसान तरीका है, एक अधिक प्रमुख बटन आप शीर्ष पर दिखाई देगा है, इससे आपकी प्रोफाइल सेटिंग में जाना आसान हो जाएगा। एक और बदलाव यह है कि मैं क्यू में ऐड करते हैं तो अब केवल एक छोटा सा बैनर पूरी स्क्रीन लेने के बजाय नीचे की ओर पॉपअप होता दिखाई देगा, जैसे कि एंड्रॉयड में होते रहता है। अगर आप एक ब्रॉडकास्ट के शौकीन हैं तो एक बेहतर ब्रॉडकास्ट ऐप भी देखने को मिल जाएगा इस पार्टिकुलर अपडेट में। जो लोग नियमित रूप से ब्रॉडकास्ट सुनते हैं वे एप्पल के अपने ब्रॉडकास्ट ऐप का इस्तेमाल कर सकेंगे और iOS 16.4 में कुछ ऐसे ही सुधार देखने को मिलेंगे। सबसे पहले अब चैनलों के लिए एक समर्पित अनुभाग होगा, एक सेक्शन होगा। एक चैनल के साथ एक सामग्री प्रदाता के पास श्रोता के उपयोग के लिए एक ही स्थान पर उनके सभी विभिन्न ब्रॉडकास्ट देखने को मिल जाएंगे। लाइब्रेरी में जो सेव किए गए एपिसोड्स हैं वो ऑटोमेटिक रूप से जुड़ जाते हैं, इसलिए आप इसे बाद में सुनना चाहेंगे तो आप इसे अब हटा पाएंगे। कुछ दोस्तों ये थे कुछ ऐसे बदलाव जो कि आने वाले हम लोग को जो iOS 16.4 है उसमें देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि इसी तरह के मैं वीडियो लाते रहता हूँ। एप्पल से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स आपको हमेशा इस चैनल पर देखने को मिलेंगे और इस चैनल पर बहुत सारे उपकरणों का review unboxing किया गया है। चैनल को बाकी के वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। जाइए मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए से संबंधित बहुत सारे ऐसी वीडियोज होंगी जो आपका एंटरटेन करेंगी और आपकी जानकारी मुकम्मल करेंगी। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।